आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ तो हमें क्या करना है इसे proof करना है और G क्या है centroid है किसका triangle ABC का तो हम क्या करते हैं ने को vertices तो हमें triangle की दिन ही है तो हम क्या करते हैं triangle ABC के coordinates let कर लेते हैं ठीक है let triangle ABC be any triangle be any triangle whose coordinates are ठीक है उनके coordinates हम क्या करते रहे हैं let कर रहे है coordinates are क्या होंगे A, A को हम let कर रहे है x1, y1 B, B को हम let कर रहे है x2, y2 and C C के coordinates क्या let कर रहे हैं x3, y3 ठीक है, तीन coordinates हमने let कर लिए अब क्या कह रहा है कि G भी जो है G जो है वो centroid है triangle का, ठीक है G be the centroid of the triangle centroid of the triangle ठीक है और हम P क्या let कर रहे है let कर लेते हैं कि P को any other point on the plane है मतलब हम P क्या कर रहे है origin let कर रहे है, let P be the origin ठीक, let P be the origin P को हम क्या let कर ले रहे है origin let कर ले रहे है ठीक है, चलो तो अब हमें क्या proof करना है ये proof करना है, ठीक है तो हम क्या करते हैं, हमें देखो पता होता है कि अगर G के, G जो है वो centroid है तो centroid की coordinates क्या क्या होते हैं, अगर कोई triangle है जैसे कि अगर मैं triangle ड्रॉ करूँ, ये मेरा कोई triangle है ठीक है, A, B और C ठीक है, इसके coordinates है, X1, Y1 X2, Y2 और X3, Y3 ठीक, इसके coordinates है तो अगर हम मैं centroid के coordinates निकालूँगी तो centroid के coordinates क्या होते हैं X1 प्लस X2 प्लस X3 बाइटरी Y1 प्लस Y2 प्लस Y3 बाइटरी ये होते हैं centroid के coordinates तो यहां से अगर मैं G के coordinates निकालूँगी तो क्या हो जाएंगे वो हो जाएंगे X1 प्लस X2 प्लस X3 बाइटरी कॉमा Y1 प्लस Y2 प्लस Y3 बाइटरी चलो और A के coordinates है X1, Y1 और B के X2, Y2 तो यहां से हम A, B distance निकाल सकते हैं A, B की तो A, B की distance क्या हो जाएगी A, B की distance distance formula का use करेंगे हम यह हो जाएगा X1 माइनस X2 का whole square या X2 माइनस X1 का whole square प्लस Y2 माइनस Y1 का whole square तो यहां से अगर मैं P A की distance निकालो तो P A तो P A क्या हो जाएगा under root P A A के coordinates है X1, Y1 तो coordinates हो जाएगे P A की distance हो जाएगी X1 माइनस 0 का whole square प्लस Y1 माइनस 0 का whole square तो P A square क्या हो जाएगा X1 square प्लस Y1 square इसी तरह मैं P B square निकालो तो P तो origin 00 और B के X2, Y2 तो यह हो जाएगा X2 square प्लस Y2 square और इसी तरह PC square क्या हो जाएगा X3 square प्लस Y3 square तो यहां से अगर मैं अब अपनी यह देखती हूँ LHS part देखती है तो P A square प्लस P B square प्लस PC square है तो हमारा LHS part क्या आजाएगा LHS part आजाएगा हमारा P A square प्लस P B square प्लस PC square तो P A square क्या है X1 square प्लस Y1 square और P B square है X2 square प्लस Y2 square और PC square है X3 square प्लस Y3 square ठीक है अब हमें RHS प्रूफ करना है ठीक है RHS प्रूफ करने के लिए हमें क्या चाहिए GA2, GB2, GC2 और GP2 और P के कोडिनेट से यहां पे 0,0 और A और B और G के सारे कोडिनेट से हमें पता है तो बस हमें डिस्टंस फॉर्मूले के यूज करके ये values find करनी है, अगर हम gp square निकालते हैं, तो gp square क्या आएगा, देखो, gp square आजाएगा मतलब gk coordinates x1 plus x2 plus x3 by 3 minus 0 का whole square plus y1 plus y2 plus y3 by 3 minus 0 का whole square यही तो होगा y3 by 3 minus 0 का whole square, तो यहाँ से gp square क्या आजाएगा यहाँ से अपना gp square आजाएगा x1 square plus x2 square plus x3 by 3 का whole square and plus y1 plus y2 plus y3 by 3 का whole square यह अपना gp square आगया, ठीक है अब हम यहाँ से ga की value भी निकाल सकते हैं, अना अपना ga square क्या हो जाएगा g के coordinates पता है, हमें a के भी पता है a के है, x1 और y1 x1, y1, तो यहाँ से देखो अगर हम ga square निकालते हैं तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा x1 minus यह हो जाएगा x1 plus x2 plus x3 by 3 का whole square plus यह हो जाएगा y1 minus y1 plus y2 plus y3 by 3 का whole square, ठीक है, तो यहाँ से यह value देखो क्या आ रही है, ga square की value आ रही है, अगर हम lcm लेते हैं, तो यह हो जाता है क्या, 3 है ठीक है, lcm लेंगे तो यह हो जाएगा 3 x1 minus x1 that is 2 x1 minus x2 minus x3 का whole square plus यह हो जाएगा 3 y1 minus y1 that is 2 y1 minus y2 minus y3 by 3 का whole square, ठीक है, यह अपना आ गया, ga square ठीक है, तो यह तो आ गया अब हम gb square की value भी find कर सकते हैं, ठीक है तो gb square क्या हो जाएगी gb square हो जाएगी अपनी x2 minus x1 plus x2 plus x3 by 3 का whole square plus y2 minus y1 plus y2 plus y3 by 3 का whole square ठीक है, तो यह value देखो क्या आ जाएगी, यह value हो जाएगी 3 x2 minus x2 that is 2 x2 minus x1 minus x3 by 3 का whole square plus 3 y2 minus y2 that is 2 y2, right तो यह हो जाएगा 2 y2 minus y1 minus y3 by 3 का whole square इसी तरह हम gc square निकाल सकते हैं, ठीक है तो gc square क्या हो जाएगा, देखो gc square भी ऐसे ही हो जाएगा, यहाँ पे x3 और y3 के term आ जाएगे तो यह हो जाएगा, 3 x3 minus x3 that is 2 x3 minus x1 minus x2 by 3 का whole square प्लस यह हो जाएगा, 2 y3 minus y1 minus y2 by 3 का whole square ठीक है, यह value आगे, अब हम अपना rhs देखते हैं, ga square plus gb square plus gc square plus 3 gp square, ठीक है, अपना rhs rhs हमारा क्या निकालना है, ga square plus gb square plus gc square plus 3 gp square, ठीक है, यह value हमें find करने हैं, तो चलो, ga square अपना क्या है, ga square है, अगर हम उपर वाले का square कर दें, देखो, यह 2 x1 minus x2 minus x3 का whole square और 3 का whole square, that is 9 plus क्या होगा, plus होगा y वाला term, y है 2 y1, right, 2 y1 minus y2 minus y3 का whole square by 9 आएगा, तो यह हो जाएगा, 2 y1 minus y2 minus y3 का whole square by 9, इसी तरह gb square क्या होगा अपना, gb square हो जाएगा, यह हो जाएगा, 2 x2 minus 2 x2 minus x1, 2 x2 minus x1 minus x3 का whole square by 9, plus 2 y2 minus y1 minus y3 का whole square by 9, इसी तरह gc square क्या हो जाएगा, gc हो जाएगा, अपना 2 x3 minus x1 minus x2 का whole square by 9, प्लस 2 y3 minus y1 minus y2 का whole square by 9, ठीक है, यह हो गया, अब क्या चाहिए, अब हमें 3 gp square चाहिए, तो 3 into gp की value gp square क्या था, x1 plus x2 plus x3 का whole square, यह हो जाएगा, x1 plus x2 plus x3 का whole square by 9, प्लस y1 plus y2 plus y3 का whole square by 9, ठीक है, अब हमें इसको solve करना है, तो देखो हम क्या करेंगे, यह वाले जो terms है, a plus b plus c का whole square सब की खोल देंगे, देखो, सब में 1 by 9 common है, तो 1 by 9 common निकल के, जब हम इसको simplify करेंगे, तो हमारी क्या value आचाहिए, हमारी value हाजाएगी, 2 by 3 x1 square plus x2 square, ठीक है, plus x3 square, यह और plus 1 by 3 x1 plus x2 square plus x3 square, यह इसको solve करके आएगी, ठीक है, और plus में क्या आएगा, इसी तरह y के लिए जब करेंगे, तो यह हो जाएगा, 2 by 3 y1 square plus y2 square plus y3 square, एंड यह हो जाएगा, 1 by 3 y1 square plus y2 square plus y3 square, ठीक, यह value आ रही है, अब देखो, अब हम इसे add कर सकते हैं, देखो, 2 by 3 x1 square plus 1 by 3 x1 square, क्या देगा, 3 by 3 that is x1 square, यह क्या देगा, x2 square plus x3 square, और यह क्या देगा, अपना y1 square plus y2 square plus y3 square, ठीक है, अब देखो, हम अपनी RHS वाली, LHS की value देखते हमारी क्या, x1 square plus x2 square plus x3 square, y1 square, y2 square, y3 square, और हमारी RHS की भी value सेम आ रही है, तो यानि हमारे यहां से क्या रहा है, कि LHS is equals to RHS, right, LHS is equals to RHS, मतलब यह क्या हो गया, कि हमारे यह प्रूव हो गया कि, hence, pa square plus pb square plus pc square is equals to ga square plus gb square plus gc square plus 3gp square, ठीक, यह हमारा प्रूव हो गया, ठीक, हैंस प्रूव, ठीक, ठीक, थैंक यू. Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक, 10 मिलियन से जाधा स्टुडेंट्स का भर हो सा, आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 सुपर.